नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अर्पित चोपडा जैन, M.D. हुमेपैथी and Director of आरोग्य सुपर स्पेशिटी, Modern हुमेपैथी क्लिनिक इंदौर and working as critical and surgical disease specialist as a modern हुमेपैथ दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं, महिलाओं में पाई जन्याली, बहुत ही common problem, ovarian cysts, हम बात करेंगे ovarian cysts से गरसीद अन्य कई प्रकार के patient, यहों उसके साथ अन्य uterine, fibride, cervical polyp, uterine cancer, cervical cancer, ovarian cancer, इस तरीके की अन्य कई गंभीर बीमारियों पर तो हम सबसे पहले बात करेंगे ovarian cysts से गरसीद, अन्य patients के बारे में कि उन्होंने 15-30 दिन के treatment में ovarian cysts से उन्होंने पूरी तरीके से अपने आपको ठीक किया था, तो इसलिए रिती अगरवाल जी ने हमसे consult किया और आज एक मेने के treatment के बाद मिसेस रिती अगरवाल जी ने भी अपने ovarian cysts पे पूरी तरीके से विजय प्राप करके इस विमारी से चुटकारा पाल लिया है मिसेस सरजू भाई जो की धार मद्यपदेश की रहने वाली हैं और करीब 4-4 cm की ovarian cysts उन्हें right ovary में प्रोडूस हुई थी कि केवल एक मेने के modern ovarian cysts के treatment से उनकी जो सरजरी बता दी गई थी करीब 4-4 cm की बड़ी गठान जो उन्हें बताई गई थी ovarian cysts के कारण operation की सला दे दी गई थी और दोस्तों ये चमातकार था modern ovarian cysts के बड़ी ovarian cysts की गठान थी वो पुरी तरीके से डिजॉल हुई बिना किसी अन्य दवाईयों के सपोर्ट के बिना किसी अन्य प्रकार के surgical intervention के दोस्तों हम जिस तरीके से modern ovarian cysts के मध्यम से इतने सारे cases के बारे में बात करते हैं इससे ये बात साबित होती है कि modern ovarian cysts, uterine fibroid, uterine polyp, cervical, जो polyp ये इक तरीके से endometrial thickness के बढ़ने के कांट bulky uterus जैसे uncommon समस्य है जिसमें उन्हें operation के बारे में बोल दिया जाता है जिससे वो mentally तो परिशान होती है कहीं न कहीं physically पहले ही तकलिप में रहती है अपना अच्छा जीमाच जी रहे है उनिश्ची तरुप से homeopathic का modernization करके जो हमने एक नया concept दिया है जिसमें दुनिया की काफी लाइलाज बिमारी चाहे वो stage 1 से stage 4 के cancer के patient चाहे वो kidney filler के stage 1 से stage 5 के patients जोने dialysis या transplant बता जाता है कई ऐसे autoimmune बिमारी जिसका कोई इलाज नहीं है जिन्दगी बर इस्टोराइड या pain killer के बारे में बताया जाता है कई ऐसी बिमारी जिसमें सरजरी एक मात रूपा है या सरजरी कराने के बावजुद भी इस बात की कोई surety नहीं सरजरी वापस नहीं करानी पड़ेगी या बिमारी फिर सो वापस लौट के नहीं आ सकती या ऐसी कई बिमारी जो lifestyle problem के साथ blood pressure, diabetes, मिर्गी, migraine, cholesterol, thyroid इस तरीके की बिमारी या कई ऐसी बिमारी जो कि इवन hospital category में जाकर काफी emergency situation में आ सकती है इवन जो coma के इस्तिती के patient होते हैं जोनोंने मौड़ामपिती treatment के माध्यम से अपना ना केवल recovery किया बलकि ऐसे 300 भिमारी के लिए जो 3000 से ज़्यादा patient आ ठीक होकर आप हमारे YouTube के चैनल पर जाकर या website पर जाकर उन सभी patients के documentary के अधार पर उनके द्वारा बोले गए सब्दों के अधार पर उनके द्वारा लिखे के वे review के अधार पर उनके द्वारा बताये गए pre and post report के अधार पर आप उन सभी patients के बारे में जान सकते हैं समझ सकते हैं इवन doctors भी verify कर सकते हैं इसी उम्मित के साथ दोस्तों कि आप सभी स्वस्त रहें मस्त रहें modern उपिती के फायदे से हमेशा मुस्कुराते रहें मैं dr. अरपित चोप्रा जेन अरोग्य सुपर स्पेशली modern हुमेपहते क्लिनिक इंदोर थैंक्यू नमस्कार